So hi everyone, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज हम लेकर के आए हैं class 12 English prose section का लास्ट चैप्टर। कहा जाता है कि अंत भला तो सब भला। तो चलिए ये लास्ट चैप्टर है जिस चैप्टर का नाम है A Marriage Proposal. क्या नाम है? A Marriage Proposal, जिसका हिंदी हुआ एक विवाह प्रस्ताव। A Marriage Proposal नाम का जो चैप्टर है ये बहुत ही जबरदस्त और प्रेम प्रसंग से भरा हुआ चैप्टर है, जिसके राइटर हैं एंटोन चेखव। ठीक है, अगर इनके जन्म की बात करें तो 29 जनवरी 1860 में रसिया के अंदर इनका जन्म हुआ और अगर इनकी मृत्यु की बात करें तो 15 जुलाई 1904 को जर्मनी के अंदर इनकी मृत्यु हो गई। थोड़ा सा लेखक के बारे में और समझ लेते हैं। He was a dramatist, बोले तो यह एक नाटककार थे, एंड और शॉर्ट स्टोरी राइटर, लघु कथा भी थे, मतलब लघु कथा के लेखक भी थे, ऑफ रसिया, रसिया के अंदर। ठीक है, he was also a doctor by profession, वो पेशे से डॉक्टर भी थे। अब चलिए इस कॉमेडी के अंदर, कॉमेडी बोले तो देखिए ये ये जो चैप्टर है ना, A Marriage Proposal नाम का जो चैप्टर है, यह एक कॉमेडी है, बोले तो यह एक नाटक है। अगर आपसे मतलब सवाल पूछ दे कि A Marriage Proposal नाम का जो चैप्टर है वो ऐसे है कि स्टोरी है कि स्पीच है कि कॉमेडी है, तो आप टिक करेंगे कि यह एक कॉमेडी है। ठीक है ना। और किसके द्वारा लिखा गया है? तो राइटर एंटोन चेखव के द्वारा लिखा गया है। अब बात करते हैं कि इस कॉमेडी में कितने पात्र हैं, कितने कैरेक्टर हैं। तो in this comedy there are three characters. इस कॉमेडी के अंदर, इस नाटक के अंदर तीन पात्र हैं और इन्हीं तीनों लोगों के बीच ये कॉमेडी है। जैसे कि चुबको नाम का एक व्यक्ति है, ठीक है ना, जो जमीन का मालिक रहता है, बोले तो जमींदार है, और नतालिया नाम की एक लड़की है जो चुबको की बेटी है, और लोमो नाम का चुबको का पड़ोसी है जो ये भी बहुत बड़ा जमींदार है। बोले तो चुबको भी जमींदार और लोमो भी जमींदार, ठीक है ना, और चुबको की बेटी नतालिया। मतलब अगर कंपैरिजन करें चुबको और लोमो में, तो चुबको का पड़ोसी लोमो है, ये भी जमींदार है और चुबको भी जमींदार है, लेकिन सबसे बड़ा जमींदार लोमो है और चुबको जो है ना वो एक मामूली जमींदार है, ठीक है ना। लेकिन सबसे ज्यादा, ठीक है ना, अगर जमीन है तो लोमो के पास है, जबकि इसका ये पड़ोसी है और चुबको की बेटी नतालिया है। बस ये ध्यान में रखिएगा तो आपको ये कॉमेडी जो है ना, इस कॉमेडी का जो निचोड़ में लेकर के आया हूं आपको समझ में आ जाएगा। और आपको बता दें कि आखिर इस चैप्टर का नाम A Marriage Proposal बोले तो एक विवाह प्रस्ताव क्यों रखा गया है, क्योंकि ये चैप्टर जो है ना प्रेम प्रसंग से भरा हुआ है। ये जो लोमो नाम का व्यक्ति है नतालिया से शादी का प्रस्ताव लेकर के चुबको के पास जाता है कि मैं नतालिया से शादी करूं, ठीक है ना। तो इस चैप्टर में आपको यही समझना है कि कैसे लोमो नतालिया को पटा लिया और अंत में शादी कर लिया। तो बिना देर के चैप्टर की शुरुआत करते हैं। So let's go to start.
Finally A marriage proposal नाम का जो चैप्टर है जिसका हिंदी हुआ एक विवाह प्रस्ताव, जिसके राइटर हैं एंटोन चेखव। बहुत ही ज़बरदस्त और प्रेम प्रसंग से भरा हुआ यह एक नाटक वाली चैप्टर है जो कि एंटोन चेखव के द्वारा लिखा गया है। तो चलिए इस चैप्टर को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि इससे रिगार्डिंग जो भी सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आए तो आपको बनाने में एक परसेंट भी हेजिटेशन नहीं होगा। तो बिना देर किए चलिए समझते हैं। यहाँ देखिए, A Marriage Proposal जिसका हिंदी हुआ एक विवाह प्रस्ताव, is a comedy, यह एक नाटक है, which was written by Russian writer namely Anton Chekhov, जो रशियन राइटर के द्वारा लिखा गया है और उस राइटर का नाम है एंटोन चेखव। तो देखिए यहाँ पर कितने क्वेश्चन का आंसर क्लियर हुआ। सबसे पहला बात कि अगर आपसे पूछता है कि who is the writer of A Marriage Proposal, ठीक है, तो आप आंसर करेंगे कि Anton Chekhov is the writer of A Marriage Proposal. अब आपसे पूछेगा कि A Marriage Proposal नाम का जो चैप्टर है यह एक स्पीच है कि स्टोरी है कि ऐसे है कि कॉमेडी है, तो आप क्या टिक करेंगे? टिक करेंगे कि यह एक कॉमेडी है, बोले तो यह एक नाटक है। अब ये पूछेगा कि एंटोन चेखव कहाँ के रहने वाले हैं, तो आप कहेंगे कि यह रसिया के रहने वाले हैं। तो यहाँ देखें ना, बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो गए। अगर इससे रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन आता है तो मैच करके आप आंसर सही करके आइएगा, ठीक है। अब चलिए अब आगे हम आपको समझाते हैं। इन दिस कॉमेडी, इस नाटक में देयर आर थ्री कैरेक्टर्स, तीन पात्र हैं। अब देखिए कोई भी नाटक होता है तो दो चार लोग होते ही हैं, ठीक है। तो ये जो A Marriage Proposal नाम का जो चैप्टर है यह एक नाटक है जिसमें कितने कैरेक्टर हैं, कितने पात्र हैं, तीन, ठीक है ना। तो यहाँ पर तीन लोग हैं। अब चलिए नेमली जिनका नाम चुबको, देखिए पहला कैरेक्टर का नाम है चुबको, ये पहला कैरेक्टर हो गए। हु इज लैंड ऑनर, जो जमीन का मालिक है, बोले तो जमींदार है। Natalia who is 25 years old daughter of Chubko. अब देखिए यहाँ पर एक और बात क्लियर हो गई कि चुबको हो गए पहला कैरेक्टर, यानी कि तीन कैरेक्टर हैं इस नाटक में, तीन लोग हैं। पहले व्यक्ति का नाम है चुबको और चुबको को, चुबको का बेटी हो गई नटालिया, जो कितने साल की है, 25 साल की, ठीक है ना। इसीलिए यहाँ पर लिखा है कि Natalia who is 25 years old daughter of Chubko, जो चुबको की क्या है, बेटी है। अब आगे समझाते हैं हम आपको। एंड और लोमो, और तीसरा पात्र कौन है, लोमो, यानी जो तीसरा व्यक्ति है इस नाटक में वो है लोमो, ठीक है। तो यहाँ क्लियर हो गई कि चुबको नाम का एक व्यक्ति है जो एक ज़मीन का मालिक रहता है और चुबको के बेटी नेतालिया हैं जो 25 साल की हैं, ठीक है ना, जो चुबको की बेटी हैं। और तीसरा पात्र, तीसरा व्यक्ति लोमो नाम का है, who is hypochondriac land owner, जो चुबको से भी बड़ा ज़मींदार है। हाइपोकॉन्ड्रियक लैंड ओनर उसी को बोला जाता है जो सबसे ज़्यादा ज़मीन का मालिक होता है, जो बहुत बड़ा ज़मींदार होता है, उसको हाइपोकॉन्ड्रियक लैंड ओनर बोला जाता है। अब चलिए आगे हम आपको समझाते हैं। वन डे, एक दिन, Lomov went to Chubko's house. यहाँ पर देखिएगा, एक दिन लोमो गया, लोमो वेंट, लोमो गया कहाँ, टू चुबकोज हाउस, चुबको के घर, with his daughter Natalia to propose marriage. किस चीज़ के लिए गया? नटालिया से शादी का प्रस्ताव के लिए कहाँ गया? लोमो चुबको के घर गया। अब आगे समझिए, आगे देखिएगा, Chubko was very happy, Chubko बहुत खुश हुआ, ठीक है ना, टू हियर that proposal, माने टू हियर that proposal माने इस प्रस्ताव को सुनकर। अब आप सोच सकते हो कि चुबको तो एक छोटा मोटा ज़मीन का मालिक रहता है, लेकिन उसके पड़ोसी जो लोमो नाम का व्यक्ति है वो उससे भी बड़ा ज़मींदार रहता है, बहुत बड़ा ज़मींदार रहता है। तो सोचिए कि अगर लोमो खुद चल करके चुबको के घर जाए और ये कहने के लिए कि हम आपकी बेटी से शादी करना चाहते हैं और ये प्रस्ताव लेकर के जाए, तो सोचिए कि चुबको कितना खुश होगा। एक छोटा मोटा ज़मीन का मालिक एक बड़ा ज़मींदार से अपने बेटी का शादी की बात जब सुनेगा तो कितना खुश होगा। तो बात तो यहाँ ज़मींदारी की है, ठीक है ना, ज़मींदार वो भी है, ज़मींदार ये भी है, फ़र्क यही है कि वो थोड़ा छोटा मोटा ज़मींदार है और ये जो लोमो नाम का जो व्यक्ति वो बड़ा ज़मींदार है। तो Chubko was very happy to hear that proposal, Chubko बड़ा खुश हुआ इस प्रस्ताव को सुनकर, because क्योंकि Natalia and Lomov knew each other well and love each other, क्योंकि इस बात को पहले से भी चुबको जानता था कि नेतालिया और जो है लोमो एक दूसरे को अच्छी तरीके से भली भांति जानते हैं और एक दूसरे से प्यार भी करते हैं। चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं और समझाते हैं, समझते जाइएगा। बहुत ही ज़बरदस्त प्रेम प्रसंग ये एक नाटक है जो आपको भी समझने में बहुत मज़ा आएगा। देखिए, a meeting was held between Lomov and Natalia. अब देखिए, एक देखिए जब ये यहाँ से जब लोमो नेटालिया के घर गया, बोले तो चुबको के घर गया, ठीक है ना, नेटालिया से शादी का प्रस्ताव लेकर के जब चुबको के घर गया लोमो, तो वहाँ पर चुबको ने एक मौका दे दिया और वहाँ पर क्या हुई, ए मीटिंग हुई, एक मीटिंग हुआ, a meeting was held between Lomov and Natalia, यानी लोमो और नेटालिया के बीच क्या हुआ, एक मीटिंग हुआ, इन विच जिसमें लोमो वांटेड टू प्रपोज, जिसमें उसी मीटिंग में वो प्रपोज भी करना चाहता था, ठीक है ना, इन विच जिसमें Lomov wanted to propose, Lomov प्रस्ताव रखना चाहता था मैरिज, किस चीज़ को, शादी का प्रस्ताव रखना चाहता था। टू नेटालिया, किससे? नेटालिया से। मैंने जब मीटिंग चल रही थी बात ही बातों में ये कहना चाहता था कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। Lomov said to Natalia, Lomov Natalia से कहा that we have friendly relations, हम लोग का माने पुराना रिलेशन है, ठीक है ना, हम लोग शुरू से ही मतलब समझिए तो फ्रेंडली हैं, ठीक है ना। तो इसलिए कह रहा है कि Lomov said to Natalia that we have friendly relations from past time. देखिए यहाँ पर इसका हिंदी हुआ कि लोमो ने नेटालिया से कहा कि हम लोग का तो पुराना दोस्ती है और पुराना हम लोग के बीच रिलेशन है और दोस्ती बहुत पुरानी है, पास्ट टाइम से ही हम लोग का क्या है, दोस्ती है। The matter ahead, बात आगे बढ़ी, मतलब यही सब बातें चल रही थी तब तक बात आगे बढ़ी। एंड और मीन वाइल उसी बीच there was a quarrel between them, और उन दोनों के बीच झगड़ा हो गई। अब होता है ना बात ही बातों में बात कोई बिगड़ता है तो झगड़ा हो जाती है। तो नेटालिया और लोमो के बीच बात आगे बढ़ी और वो शादी का प्रस्ताव अभी रखा भी नहीं था तब तक कुछ बात को लेकर के विवाद बन गई, झगड़ा बन गया। और वो किस बात को लेकर के, अबाउट the Oaks meadows, यानी घास के मैदान को लेकर के वाद विवाद बढ़ गया, यानी झगड़ा हो गया, लफड़ा हो गया। ठीक है, अब आगे बढ़िए, मैं समझाता हूं आपको। यहां देखिए, Lomov was an angry and weak hearted person. Lomov जो था वो बहुत ही क्रोधी और बहुत कमज़ोर दिल वाला व्यक्ति था। सो आफ्टर, ठीक है ना, उसके बाद हियरिंग ऑल this matter, मतलब हुआ ये कि बातें सुन करके, यानी ये सारी बातें सुन करके, he return without making any proposal, बिना प्रस्ताव रखे, बिना उस बात को कहे, ठीक है ना, वो वापस लौट गया। Natalia's father also spoke good and bad, नेता यहाँ तक कि नेतालिया, देखिए अब वहाँ से जब वापस लौटा तो नेटालिया के जो फादर हैं, माने लड़की के जो पिता हैं चुबको, ठीक है ना, वो भी जो है ना भला बुरा कहें अबाउट लोमो, यानी लोमो के बारे में, एंड his family, और यहाँ तक कि उसके फैमिली के बारे में भी भला और बुरा बोले। कौन? नेटालिया तो भला बुरा कही, लेकिन साथ ही साथ उस उसके लौटने के समय उसके पापा जो चुबको हैं, नेटालिया के जो पापा जो चुबको हैं, वो भी लोमो के बारे में भला बुरा कहा और उसके फैमिली के बारे में भी भला बुरा कहा। ठीक है, यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब चलिए हम आगे समझाते हैं। अब यहाँ से समझिए, व्हेन लोमो लेफ्ट, जब वहाँ से लोमो चला गया, Chubko told his daughter that Lomov had come to propose marriage to you. अब देखिए, जब वहाँ से लोमो चला गया तो चुबको जो है अपने बेटी से कहता है कि बेटी तुमको पता है वो जो लोमो आया था ना, वो तुमको मैरिज का मैरिज के लिए प्रपोज करना चाहता था, मतलब वो तुमसे शादी करने के लिए शादी का प्रस्ताव लेकर के आया था। Natalia started asking to call him back. Natalia ये सुन करके उसे फिर से बुलाने की बात कही, किससे? अपने पिता से। आफ्टर हियरिंग this, ये बात सुनने के बाद। लोमो कम बैक, लोमो सीधी सी बात है कि जब नेटालिया के पिताजी ये बात बोले और नेटालिया जब सुनी ये बात को, लगा कि अच्छा ये बात है कि वो मेरे मुझसे शादी करना चाहता है और मेरे से शादी का प्रस्ताव लेकर के आपके पास आया था, तो कोई बात नहीं, उसको फिर से बुलाया जाए। तो नेटालिया के कहने पर लोमो को फिर से बुलाया गया। Lomov come back again, Lomov फिर से आया टू प्रपोज हर, ठीक है ना, उसे शादी का प्रस्ताव फिर से रखने के लिए। But again Natalia, Lomov and Chubukov started discussing, और फिर से नेटालिया, लोमो एंड चुबको के बीच मैंने क्या हुई, वार्तालाप शुरू हुई अबाउट their dog. अब देखिए बात ही बातों में कुत्तों के बारे में चर्चा शुरू हो गई, ठीक है ना। That who is the best of the two dogs. अब यहाँ पर क्या है, तीन लोग हैं, नेटालिया, लोमो और चुबको, और तीनों के बीच वार्तालाप शुरू हुई और उसमें डिस्कस ये होने लगा कि बताइए ये दो कुत्तों में सबसे बढ़िया कुत्ता कौन है। And during this a heated conversation started, और यही सब बात होते जा रही थी तब तक कि गर्मा गर्म बातें शुरू हो गई, माने बात ही बातों में माहौल गर्म हो गया, ठीक है। Lomov who was a weak hearted person, जो बड़े ही कमज़ोर दिल वाला, लोमो लोमो जो था वो बहुत ही कमज़ोर दिल का था। एट लास्ट अंत में ही फेंटेड, वो बेहोश हो गया। After hearing all this matter, reason for not being able to propose his marriage. Reason ये था कि वो जब जब वो कहना चाह रहा था कि मैं शादी का प्रस्ताव लेकर के आया हूं, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं, वो लड़की से कहना चाहता था कि लो मैं फिर कहने के लिए आया था कि चलो अब तो बुलाया है तो अब मैं इस बात को रखूंगा, अब तो मैं अपने शादी के प्रस्ताव को रखूंगा, तब तक कि ये दूसरे बात को लेकर फिर झंझट हो गई। तो ये बातें सुनने के बाद लोमो क्या हो गया, बेहोश हो गया, क्योंकि वो कमज़ोर दिल का व्यक्ति था। अब आइए आगे बढ़ते हैं और समझाते हैं। यहाँ देखिएगा, then तब चुबको वाटर्ड लोमोज फेस। अब क्या हुआ कि जैसे वो बेहोश होकर के गिरा था ना, तो चुबको जो था उसके चेहरे पर पानी डाला। And asked Natalia to accept the marriage proposal, और वो चुबको जो था अपने बेटी से कहता है कि ये जो शादी का प्रस्ताव लेकर के आया है जल्दी से इसे एक्सेप्ट कर लो, ठीक है। Natalia accepted the marriage proposal. Natalia जो है ना पिताजी के कहने पर ये शादी के प्रस्ताव को वो एक्सेप्ट भी कर ली। आफ्टर that उसके बाद Lomov also got up And sat down. लोमोव क्या हुआ, वो उठकर बैठ भी गया, ठीक है ना, उठा और उठ करके बैठ भी गया। And the marriage took place, और उन दोनों के बीच शादी भी हो गई। तो ये था कहानी जो प्रेम प्रसंग से भरा हुआ था।
तो उम्मीद करते हैं कि ये चैप्टर बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि इस तरह का कंटेंट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।